जय श्री राम। बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरा आज का वीडियो रहेगा कि जुलाई 2022 का महीना वृषभ राशि वालों के लिए कैसा। ये महीना आपके लिए ऐतिहासिक साबित हो सकता है, यानी इस महीने को मैं कह सकता हूं कि साल का सबसे अच्छा महीना हो सकता है अगर आपने एक दो बातें जो मैं आपको बताऊंगा उनका आपने अपने जीवन में ध्यान किया तो। क्योंकि व्यक्ति को उठाने में और गिराने में छोटी-छोटी बातों का बहुत बड़ा अहम रोल है। आपने कोई छोटी सी गलती की, आप नीचे गिर जाएंगे। आपने बातों का ध्यान किया और आपने सही समय पर सही दिमाग लगाया तो आप जीवन में राइज भी करेंगे। जुलाई 2022 का जो महीना है, इस महीने पांच ग्रह स्वराशि के अंदर होंगे, मंगल से लेकर शनि तक। मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र और शनि, ये सब अपनी अपनी राशियों में होंगे। कहीं ये ग्रह अपनी राशि में बैठकर आपको अच्छा फल देंगे, कहीं राजयोग, कहीं धनयोग बनेगा, कहीं दृष्टियों से संबंध बनेगा। यानी इस महीने ग्रहों की भूमिका ने एक चीज़ तो पक्का बताई है कि ये ग्रह इस महीने आपको कुछ देने वाले हैं। लेकिन कुछ कमियां भी हैं, क्योंकि इस महीने मंगल राहु का अंगारक दोष भी बन रहा है। उसके बारे में भी मैं आपको समझाने का प्रयास यहाँ अवश्य करूँगा। आइए समझते हैं ग्रहों की भूमिका आपके लिए इस महीने कैसी रहने वाली है। देखिए, इस महीने सबसे अच्छी बात है कि जब महीना की शुरुआत होती है तो शुक्र और बुध का एक बहुत अच्छा और सुंदर राजयोग आपकी राशि में बनने के लिए मिलता है कि राशि का मालिक राशि में है। अगर राशि का मालिक मजबूत है तो आप मजबूत हैं। आप धनयोग और राजयोग को लेने में भी सक्षम हैं, उनको भोगने में भी सक्षम हैं। अगर आप ही कमज़ोर हैं तो आप राजयोग आपके पास होगा लेकिन आप उसको भोग नहीं पाएंगे। उदाहरण के तौर पे उड़ने के लिए हवाई जहाज़ है लेकिन चलने के लिए व्हील चेयर का सहारा ले रहे हैं आप, चल नहीं पा रहे, उठ नहीं पा रहे, तो ऐसे राजयोग क्या का फ़ायदा। खाने के लिए बहुत कुछ है लेकिन बीमारी के कारण खा नहीं रहे, इसका मतलब कहीं ना कहीं आपकी राशि लगन पीड़ित है कि आप उन राजयोगों का भोग नहीं कर पा रहे हैं। ऐसी ही अब स्थिति देखिए कि राशि का मालिक शुक्र राशि में तेरह जुलाई तक शुक्र इसी राशि में रहेंगे, अपना मालव्य योग के साथ रहेंगे और साथ में रहेंगे इनके बुध। यानी ये कॉम्बिनेशन यश, मान, सम्मान, प्रसिद्धि, अच्छे स्वास्थ्य का प्रतीक है। जब राशि का मालिक राशि में रहे और शुक्र जैसा ग्रह हो, मालव्य योग बने, सुख साधन बढ़ते हैं, जीवन में सुख सौंदर्य बढ़ता है, लग्जीरियस लाइफ आपके जीवन में मिलती है, आपको सुख सुविधाएं प्राप्त होती रहती हैं। बुध जब इसके साथ हो तो बुध दूसरे घर का मालिक है, धन देता है दूसरा घर, वाणी से, बोलचाल से, अपने स्वभाव से। मान लो आपने कोई इंटरव्यू दिया, आपका इंटरव्यू क्लियर हो गया, आपने कोई डीलिंग की, आपकी बातों से सामने वाला व्यक्ति प्रभावित हुआ और उसने आपके साथ काम करना शुरू कर दिया। परिवार से मिलने वाला सहयोग और धन भी दूसरे घर से देखा जाता है। वहीं पंचम भाव का मालिक बुध यहाँ राशि में चल रहा है पंचमेश राशि में संतान से सहयोग, संतान का राइज करना, संतान की नौकरी, संतान का भविष्य उजागर होना इसी कॉम्बिनेशन से है। वहीं शिक्षा से, विद्या से, बुद्धि, अपनी एजुकेशन के बल पर आप धन प्राप्त करते हैं, आपको नौकरी मिलती है। यही वो समय है जिसमें सारी इच्छा पूर्ति आपकी होंगी। तेरह तारीख को होगा परिवर्तन शुक्र का और सोलह तारीख को परिवर्तन होगा बुध का। पहले शुक्र स्वराशि के थे, लेकिन अब बुध स्वराशि के ऊपर यहाँ पहुँचेंगे और यहाँ पे साथ साथ शुक्र भी होंगे। अब बुध शुक्र का राजयोग पहले राशि में बन रहा था, अब वो बनेगा दूसरे घर में। दूसरा घर धन का, यानी धन की बढ़ोतरी, धन की इनकम, सोर्स ऑफ इनकम का लगातार बढ़ना, मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम का लाइफ में होना लगातार एक ट्रैक पर आता जा रहा है। यानी ये महीना बुध और शुक्र के राजयोग से फलीभूत है, आपके लिए बहुत बेहतर है। इस राजयोग में अन्य ग्रह भी चार चांद लगाएंगे जिसमें बृहस्पति होगा। क्यों? धन के मालिक मजबूत होने चाहिए कि वे लाभ का मालिक लाभ भाव में होगा तो फायदेमंद होगा। कि मैं लाभ का मालिक हूँ, मैं धन का कारक हूँ, मेरा काम है आपको सोर्स ऑफ इनकम देना, फ़ायदा देना। यानी ये तीसरा ग्रह आपके जीवन में होगा जो स्वराशि का होगा। पहले शुक्र स्वराशि, फिर बुध स्वराशि और अब बृहस्पति स्वराशि के होंगे। यानी लाभ का मालिक लाभ है। यहाँ से भी बैठकर बृहस्पति जो है पंचम भाव पर और सप्तम भाव पर दृष्टि भी दे रहे होंगे। यानी ये कॉम्बिनेशन आपके लिए बहुत अच्छा है कि बृहस्पति आपके लिए सूटेबल है, उसका काम है लाभ देना, कि आप कुछ भी काम करो उसका रिजल्ट आपको देगा। अब ये बृहस्पति भाग्य स्थान के मालिक शनि से बहुत सुंदर गठजोड़ बनाता है। पहली बात, वृष राशि वालों के लिए शनि योग कारक हैं, परम मित्र हैं, सदैव आपके भला चाहने वाले हैं। शनि 12 जुलाई को वक्री होके दशम से निकलकर भाग्य स्थान में नवमेश नवम में भाग्य को जगाता है। नवमेश की एकादश भाव पे दृष्टि आपके भाग्य को लाभ से जोड़ता है। यानी बृहस्पति जहां बैठे हैं वहां शनि की दृष्टि भी है और ये बृहस्पति भी इस दौरान शनि के ही नक्षत्र में होंगे। ये बात बहुत नोट करने वाली है कि आपका बृहस्पति स्वराशि के होकर भाग्य स्थान के मालिक शनि से दृष्ट है और शनि के नक्षत्र में है। इससे बढ़िया गठजोड़ नहीं मिलेगा भाग्य का और लाभ का। और बहुत सरल भाषा में समझें, भाग्य मतलब मेरा भाग्य अब मजबूत है, मेरा भाग्य चल रहा है, अब मुझे भाग्य से लाभ मिलेगा। तो भाग्य से लाभ लेने का एक सुंदर योग। बृहस्पति और शनि दोनों ग्रह यहाँ से लेकर तीसरे घर पर दृष्टि देंगे और ये तीसरा भाव आपके जीवन में टूर ट्रैवलिंग यात्राओं से इनकम कराने का होता है, परिवर्तन करा के, यात्राएं करा के, विदेश यात्रा करा के लाभ देने वाला होता है, किसी सगे संबंधी के सहयोग से लाभ दिलाने के लिए होता है।
वहीं आप देखिएगा सूर्य को कि चौथे घर का मालिक दूसरे घर में है। चौथा घर भूमि, जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी का लिए होता है। सूर्य अगर वहाँ जाएगा तो इन चीज़ों के लिए अच्छा होगा कि भी मेरे प्रॉपर्टी का कम कनेक्शन जो है वो धन से बन गया। अब ऐसे स्थिति में मैं प्रॉपर्टी बेचना चाहूँ या लेना चाहूँ तो दोनों स्थितियों में धन चाहिए, हो जाएगा, बिक जाएगी, खरीदना चाहें खरीद लेंगे, परिवार का उसमें सहयोग मिल जाएगा। 16 जुलाई तक सूर्य यहाँ होंगे, तब तक थोड़ा सा अपना वाणी या अपनी भाषा के अंदर अहंकार ना झलके, इसका ध्यान रखें। आंखों से संबंधित रोग दे सकता है ये ग्रह। एक स्थिति आएगी जब 16 जुलाई को सूर्य यहाँ होंगे। अब अगर आपको सूर्य से संबंधित दशा भी चल रही है तो आपकी लाइफ में कोई परिवर्तन आने वाला है जगह छोड़ने का। एक बड़ा स्थान परिवर्तन सूर्य की वजह से दिखाई देगा, क्योंकि सूर्य चतुर्थेश होके आएंगे यहाँ, जहाँ पे बैठकर इनको बृहस्पति, शनि और मंगल की चौथी दृष्टि सूर्य पर आएगी। किस चीज़ का खास ध्यान रखना है? सूर्य पिता का कारक है, सूर्य सम्मान का कारक है। अपनी तरफ से कोई ऐसी गलती ना करें जिससे सम्मान पे ठेस पहुंचे। यह समय पिता को एक, एक तरीके से वार्निंग देने का है कि जी आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखो, आपको हेल्थ इश्यूज आ सकता है। अब इस महीने की सबसे बड़ी लापरवाही कहाँ हो सकती है कि भी अंगारक योग बन रहा है इस महीने। मंगल और राहु जैसे दो ग्रह बना रहे हैं अंगारक योग। आखिर है क्या ये अंगारक योग? जब ये मंगल के साथ बनता है तो ही क्यों अंगारक बनता है, किसी अन्य ग्रह के साथ क्यों नहीं बनता? इस पर मैंने अलग से वीडियो भी बनाया है, आप जाके देख सकते हैं। अभी हाल फिलहाल में एक चैनल पर वीडियो डाला है, क्योंकि इस महीने मंगल राहु का अंगारक योग बनेगा। आपकी राशि से द्वादश भाव में एनर्जी और ऊर्जा के कारक मंगल का गोचर है, और जब ये बारहवें घर में हो तो अपनी एनर्जी को कहाँ, कब, किस स्थान पे लगाना है वो आप सही तरीके से ध्यान रखें। व्यर्थ की मेहनत, व्यर्थ की उलझन, व्यर्थ की मेहनत से बचें। अपने काम में मेहनत लगाएं, दूसरे के काम में मेहनत ना लगाएं। अपनी एनर्जी को बचा के रखें, व्यर्थ की बातों से बचें। बारहवें घर में अगर मंगल होता है और वो राहु के साथ हो जाए, अब राहु भी यहाँ मंगल की राशि में मंगल की भाषा बोलेंगे, इसीलिए नतीजा ये होगा कि अत्यधिक क्रोध, जल्दबाजी और जोश के कारण आप अपने जीवन के अंदर हानि करोगे, चाहे वो अपनी शारीरिक हानि हो, मानसिक हानि हो, व्यापारिक हानि हो, अपनी बुद्धि की हानि हो, अपनी एनर्जी की हानि हो, क्योंकि ये लॉस का भाव है। और जब मंगल राहु के साथ द्वादश में बैठता है तो अष्टम दृष्टि यहाँ आती है। मंगल की आठवीं दृष्टि सदैव चिंता दिलाने वाली दृष्टि है, इसलिए अष्टम भाव पर इस प्रकार का सहयोग आपके वैवाहिक जीवन को खराब कर सकता है कि सप्तम पे अष्टम दृष्टि पड़ेगी तो प्रॉब्लम होगी। इसलिए इस मंगल राहु के योग से डरने की बजाय इसको समझो। ये क्या कहता है कि मंगल के साथ राहु, राहु का काम है ग्रहण लगाने का, ये सदैव उत्तेजित करता है। आपकी थोड़े से देर की उत्तेजना आपको बहुत बड़े घाटे में ले जा सकती है, चाहे वो जीवन के किसी भी पहलू को लेकर हो। इसलिए बहुत सावधानी रखनी है आपको इस महीने। हनुमान जी की आराधना और भगवान शिव की आराधना करो, गायत्री मंत्र का जाप करो, इनसे आपको सद्बुद्धि मिलेगी।
ये समय जोश साहस के लिए अच्छा है कि अगर आपने अपना जोश और साहस एक स्थान पर ठीक तरीके से लगा के रखा तो तो ये फ़ायदेमंद है, नहीं तो छोटी सी गलती बड़ा और गलत परिणाम भुगतने के लिए तैयार हो जाओ। तो ये इस महीने की सबसे ऐसी जानकारी है जो आपको ध्यान में रखनी है, अदरवाइज़ राजयोग बन रहे हैं, काम करते रहो, परिणाम लेते रहो। तो ये था मेरा आज का विषय। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।